सुप्रभात बच्चों, पिछले अध्याय में हमने पाठ छह के प्रश्नोत्तर पढ़े थे। आज हम पाठ सात पढ़ेंगे, सबसे अच्छा कौन? सबसे पहले हम पृष्ठ संख्या 58 निकालेंगे और आज की दिनांक लिखेंगे। पाठ सात, सबसे अच्छा कौन? ये प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह देखा है। तो प्रश्न अगर हम पूछते हैं तो हम यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह लगाते हैं। आइए पाठ पढ़ते हैं। एक दिन बादशाह अकबर अपने दरबार में बैठे हुए थे। कौन बैठे थे अपने दरबार में? बादशाह अकबर। उन्होंने पूछा, फूल किसका अच्छा? किसने पूछा? बादशाह अकबर ने पूछा, फूल किसका अच्छा? ये प्रश्न किया है ना, इसलिए प्रश्नवाचक चिन्ह आ गया यहाँ। दूध किसका अच्छा? ये भी प्रश्न है तो यहाँ भी प्रश्नवाचक चिन्ह। मिठास किसकी अच्छी? ये भी प्रश्न है तो प्रश्नवाचक चिन्ह आ गया यहाँ भी। पत्ता किसका अच्छा और राजा कौन अच्छा? ये भी प्रश्न पूछा गया है तो इसके आगे प्रश्नवाचक चिन्ह आ गया। किसी ने कहा कि गुलाब का फूल सबसे अच्छा होता है। राजा ने प्रश्न किया था ना ये कि फूल किसका अच्छा? तो किसी ने कहा कि गुलाब का फूल सबसे अच्छा होता है। तो किसी ने कहा कमल का। किसी के विचार से गाय का दूध अच्छा था तो किसी के विचार से बकरी का। किसी ने कहा गाय का दूध अच्छा है और किसी ने कहा बकरी का दूध अच्छा है। कुछ गन्ने की मिठास को पसंद करते थे तो कुछ को शहद सबसे मीठा लगता था। किसी को गन्ने की मिठास अच्छी लगती थी और किसी को शहद बहुत मीठा लगता था, सबसे मीठा लगता था। किसी ने केले के पत्ते का गुणगान किया। किस गुणगान किया मतलब उसके बारे में बोला कि केले का पत्ता तो बहुत अच्छा है, उसकी तारीफ़ की, है ना, केले के पत्ते की। तो किसी ने नीम के पत्ते का, किसी ने कहा केले का पत्ता बहुत अच्छा होता है तो किसी ने कहा नीम का पत्ता। राजा के बारे में भी लोगों की अलग अलग राय थी। किसी ने कौन सा राजा बताया, किसी ने कौन सा राजा बताया। एक दो ने तो अकबर का ही गुणगान कर डाला। एक दो ने तो कहा कि अकबर ही सबसे अच्छा राजा है। बादशाह अकबर को ये सभी जवाब अच्छे लगे, लेकिन बीरबल अभी तक चुप थे। राजा के दरबार में बीरबल भी एक मंत्री थे जो अभी तक चुप बैठे थे। अकबर ने उनसे अपनी राय देने को कहा। अकबर ने कहा कि बीरबल, तुम भी कुछ बोलो। बीरबल ने उत्तर दिया, आलम पनाह, फूल कपास का उत्तम होता है। फूल किसका उत्तम होता है? अच्छा होता है कपास का, बीरबल ने कहा था। उसी से हम सबको तन ढकने के लिए कपड़ा मिलता है। दूध माँ का अच्छा होता है, उसे पीकर बच्चा फलता फूलता है। मिठास वाणी की अच्छी होती है, पत्ता पान का सबसे बढ़िया होता है। ये सब किसने कहा था? बीरबल ने। उसे पेश करने पर दुश्मन को भी दोस्त बना लिया जाता है। और आलम पनाह सबसे अच्छा राजा इंद्र है। इंद्र की कृपा से ही आकाश से अमृत रूपी जल बरसता है। किसकी कृपा से? इंद्र की कृपा से। राजा इंद्र की कृपा से ही आकाश से अमृत रूपी जल बरसता है। सभी लोग बीरबल के जवाब सुनकर उनकी प्रशंसा करने लगे। प्रशंसा मतलब तारीफ़ करने लगे कि बीरबल ने तो बहुत ही अच्छे जवाब दिए हैं। बादशाह अकबर भी बहुत प्रसन्न हुए। बादशाह अकबर भी बहुत खुश हुए बीरबल के आंसर सुनकर, जवाब सुनकर। तो बच्चों, हमें इस पाठ से यह सीख मिलती है कि हमें सदैव सोच समझकर विवेकपूर्ण तरीके से ही प्रत्येक कार्य करना चाहिए। बच्चों, अब आप इस पाठ को पढ़ेंगे और समझेंगे। धन्यवाद।